क्या है ए, मौसी जी। तो वह कहती है कि मैं तो इस घर को यानी नींव को मजबूत करने के लिए कब से यानी मैं कभी भी नहीं चाहा कि यह घर टूटे घर बिछड़े, लेकिन मेरा कोई बात ही नहीं मानता है। तो वहाँ पर कुहू को समझ में नहीं आता है। कुहू सोचती है कि इसका मतलब क्या है और वहाँ पर सभी लोगों से बहस होने लगता है। और अवधेश की जो माँ होती है वह कहती है कि हम्म, देवनारायण चंदेल इस घर का यानी बड़े बेटे है और अब मैं इस घर का बड़ी बहू हूँ, तो मैं हम दोनों कहीं जाने वाले नहीं है, जाओगे तो तुम सब जाओगे क्योंकि हमारा भी इसमें हिस्सा है और यहाँ पर मैं जो करूँगा आप लोग देख करके हैरान हो जाओगे। तभी वह क्या करती है, जो वसीयत होता है, कागजात होता है ज़मीन का, वो बक्स बक्सा में रहता है, तो उस उस बक्सा को खोलती है और कहती है कि अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ सबसे बड़ा चीज़। उस बक्सा को खोलती है और माचिस लगा देती है और उसमें का जो भी कागजात होता है ज़मीन का, प्रॉपर्टी का, सभी कागजात वहाँ पर जल करके राख कर देती है। राख कर देने के बाद और वहाँ पर ये वहाँ पर भी अवधेश हो गया, राजीव हो गया, संजीव हो गया, तब तक आ जाता है और सभी का ड्रामा सुनता है। तो उसमें से राख निकाल करके अवधेश की जो माँ होती है वह सब पर ऐसे फूंकती है। तो फूकने के बाद सभी लोग खांसने लगते हैं क्योंकि जो भी वसीयत था राख हो चुका था, अब किसी का हक नहीं था क्योंकि जो देवनारायण चंदेल का हक नहीं बन रहा था वो अब हक बनने लगा था क्योंकि जो भी प्रॉपर्टी था फुआ जी के नाम पर वो सारा प्रॉपर्टी ख़त्म हो चुका है और भानु के नाम पर जो भी था वो सब कुछ ख़त्म हो चुका है। अब जो भी प्रॉपर्टी होगा सबका यानी फिफ्टी फिफ्टी होगा। तो उसमें देवनारायण चंदेल का भी हक बनने लगा। तो इसी कारण वह अवधेश की माँ ने उस प्रॉपर्टी को सभी को जला दिया, वसीयत को जला दिया। जला देने के बाद कहता है कि अब कौन घर से जाएगा, अब तुम बताओ, इस घर से अब कोई नहीं जाने वाला है, अगर जाओगे तो तुम सब जाओगे। तो वहाँ पर <coughs> भानु जो होता है बहुत कहती है ये मूर्ख औरत, ये तुमने क्या किया, तुमने वसीयत के कागज़ जला दिए। तो जा कर के देखता है तो छोटा सा वहाँ पर टुकड़ा रहता है, इस पे साफ साफ लिखा रहा लिखा हुआ रहता है वसीयत। तो वो समझ जाता है कि ये वसीयत का कागज़ ही होता है। तो बहुत भाड़ा बुला कहता है उसको अवधेश की माँ को, लेकिन उसको कुछ समझ में नहीं आता है। और फिर यह भानु भी कहता है कि ये वसीयत का कागज़ ऐसे जला देने से कुछ नहीं होता है, मैं कोर्ट जाऊंगा और कोर्ट में दरख्वास्त करूंगा और तुम्हारे खिलाफ और दादा के खिलाफ केस करूंगा और कानूनी कार्रवाई करूंगा। तो अवधेश की माँ बोलती है जाइए, अभी जाइए, जब तक कोर्ट का कानून यानी आदेश आएगा तब तक तो हम लोगों का यानी बुढ़ापा ख़त्म हो जाएगा। अभी तो हम लोग ऐश मौज करने का टाइम है, जब तक कर सकते हैं, क्योंकि कोर्ट का जो कानून का केस चलता है वो काफ़ी ज़्यादा लंबा चलता है। जब तक केस चलेगा तब तक हम लोग अच्छे से तो रहेंगे ना, मौज मस्ती तो करेंगे ना। तभी फिर वहाँ पर संजीव बोलता है, मौसी जी आप इतना घटिया हो चुके हैं, जैसे कि आपने कहा कि ये घर वकीलों का है, तो ये जो उम्र है ना ये आप लोगों का बुढ़ापा का है, क्योंकि हम लोगों का क्या है, हम लोगों का बुढ़ापा आने में अभी टाइम है, लेकिन आप लोग इस टाइम अगर ऐसा कीजिएगा तो समझिए आप लोगों के जीवन में इतना ज़्यादा दिक्कत आएगा, प्रॉब्लम आएगा कि आप लोग सोच नहीं समझ सोच नहीं सकते हैं। तो वहाँ पर बहुत कुछ समझाता है, संजीव भी कहता है और भानु भी कहता है, और तभी वहाँ पर राजीव कहता है देवनारायण चंदेल को, अरे जो अपने सगे बेटे को हो नहीं पाया, ये आपकी क्या होगी, क्या होगा। दे अवधेश की माँ को कहती है, जो अपने ये सगे बेटे का नहीं हुआ, ये हमारे नहीं हुए, तो आपका ये क्या होगा। इसका भी इनमें कोई ना कोई यानी अपना कुछ खास मकसद होगा। तो वहाँ पर थोड़ा सा सोचने लगती है अवधेश की माँ, और वहाँ पर जो फुआ जी होती है उनको कहता है अवधेश की माँ, अब आपका इसमें कोई हक नहीं है बोलने का, आप होती कौन है। उसे भी बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। तब कहते हैं कि अवधेश की माँ से भानु की अच्छे से बात कीजिए आप हमारी दीदी से। राजीव भी बोलता है, ओ जमाल जवान समा जवान पे यानी लगाम दे करके बात करो हमारी फुआ जी से। तो वहाँ पर ये सब ड्रामा चल रहा था और वहाँ पर कुहू को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि घर से जाए तो जाए कैसे। तभी वहाँ पर सभी भांडा फूट जाता है और कहता है कि ये कोई भी जान जाती है कि हाँ वहाँ पर शादी हो गया रहता है, क्योंकि वहाँ पर सब लोग बोल देते हैं। तो वहाँ पर कुहू कहती है कि ये कोई गलत बात तो नहीं है, <coughs> बुढ़ापे में कोई अकेला इंसान है, ये भी अकेला है, ये भी अकेला है, अगर दोनों को दोनों आदमी मिल करके शादी कर लिए तो इसमें कोई बुराई नहीं है। ये तो ठीक ही हुआ कि दोनों आदमी अकेले थे, साथ में मिल करके शादी कर लिया। आ, तभी वहाँ पर अवधेश कहता है कि अरे मुझे इन सबसे कोई मतलब नहीं, ये दोनों जाए भाड़ में, मुझे उससे सब कोई मतलब नहीं है, वो तो सिर्फ कुहू के लिए आया था।
तो ये सब ड्रामा चल रहा था और तभी वहाँ पर राजीव बोलता है कि देवनारायण चंदेल, आज से मैं घोषित करता हूँ कि आज से मेरा पिता जो था वह मर गया। इस प्रकार कुछ वह बोलता है तो सभी को बुरा लगता है और वहाँ पर ये ड्रामा यानी अभी भी चलते रहता है। और आज का एपिसोड आप लोगों ने देखा होगा और उस पिछले वाले एपिसोड में कुछ खास नहीं था, इतना ही था। और आज का एपिसोड आप लोगों ने देखा होगा। तो अगर आप लोग इसी तरह सीरियल देखना चाहते हैं तो हमारी चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पे आपको 10 बजे के बाद टीवी से पहले सीरियल देखने को मिल जाएगा। और आप लोग अगर घर बैठे यूट्यूब से पैसा कमाना चाहते हैं तो हम मैंने एक चैनल ऑलरेडी पहले से स्टार्ट किया है, जिस पर मैं बहुत सारे कंटेंट के बारे में बताता हूँ। घर बैठे आप यूट्यूब से पैसा कमा सकते हैं, टीवी सीरियल देखने से आपको कुछ नहीं होगा। अगर आप घर पे है और पैसा अर्निंग करना चाहते हैं यूट्यूब से तो हमारे चैनल पे जाइए, राजा भाई टेक टिप्स। मैं फिर से बता रहा हूँ आपको, राजा भाई टेक टिप्स पे जाइए। वहाँ पर मैं बहुत सारे अनलिमिटेड कंटेंट के बारे में बता रखा हूँ, जो बहुत ही काफ़ी तेज़ी से ग्रो होता है। उस कंटेंट पे काम कीजिए और घर बैठे आप यूट्यूब से पैसा कमाइए। बहुत ही सीधा सा कंटेंट आता है, ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता है, ना ही आपको फेस दिखाना है, ना ही आपको वीडियो में वॉइस ओवर करना है। बहुत ही ईजी कंटेंट के बारे में मैं बताता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। ऐसे कि हर कोई दो से तीन घंटा आज के डेट में अभी के टाइम में मोबाइल यूज करता ही करता है। तो अगर आप थोड़ा सा टाइम दे दीजिएगा तो समझिए कहीं ना कहीं आपका लाइफ चेंज हो सकता है, क्योंकि यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन चुका है, समझिए पैसा छापने का मशीन बन चुका है। तो आप लोग इसको मिस मत कीजिए, यूट्यूब पे काम करना स्टार्ट कर दीजिए। अगर आप लोग यूट्यूब से पैसा कमाना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर जाइए, are are sorry राजा भाई टेक टिप्स पर, और वहाँ पर बहुत सारे कंटेंट के बारे में मिल जाएगा। जिस भी कंटेंट पे आप काम करना चाहते हैं, काम करना स्टार्ट कर दीजिए। चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं एक न्यू एपिसोड में।